नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबीका दोस्तों अज 12 जून 2019 बुदवार का दिन है और आज दिन बर के मुख्य समाचरा ब्रेक इन्ड विजलेंड आज की बड़ी खवरें आप सबीके लिए हाज़िन आज दोस्तों के मुख्य समाचरा पर बताई जाने वाली सबी कवरें नियमों में दिया डिल अब मिलेगी चेक्बुक समयत कई सुविधाईं जी हाँ दोस्तों रिजर बैक ने प्राफ्मिक खाता जो कि जिनका जीरो अकाउंट वाला खाता है उन्हें सोमार को नियमों में छूट दी है जिसमें ऐसे खाताधारकों को चेक्बुक और अन्य सुव प्लास्टिक की बोतल टीफन में है कैंसर रिपोर्ट में हुआ खुला साची हाँ दोस्तों प्लास्टिक का इस्तमाल हमारी जिंदेगी में इतना बढ़ गया है कि भूक मिटाने के लिए परोसे गए गर्मा गरम खाने को लेकर ठकान मिटाने वारे ठंडे ठंडे पानी और चाय की चुश्कियों तक हम नहीं जाने कितनी बार प्लास्टिक के बर्थनों का इस्तमाल करते हैं तदा ओफिस में खाना गरम हो या फिर आउटिंग पर खाना ले जाना हो किसी ने किसी रूप में प्लास्टिक हमारे साथ रहता ही है लेकिन क्या आप दानते हैं कि यही प पानी की हर खुट के साथ ही जहर हमारे सरीर के अंदर पहुंच रहा है यहां तक की सांस के जरीया भी अब प्लास्टिक के बारिक कण हमारी सरीर में अपनी जगह बना रहे हैं जो कि आपकी बीमारी और बहुत बीमारी के लिए काफी होता है जी हां दोस्तों प्लास्टिक के दोस्तों हमें काफी तरह की बिमारिया जोड़ी साओं हो रही है तो आप भी होस के उतना इस प्लास्टिक से बचने की कोशिज कीजिये ऐसा एक जिरूर कीजिएगा चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली वड़ी ख़वर अफटेट खोली हिंसा से फिर लाल हुआ है बंगाल दीदी कब छोड़ेगी अपनी सियासी हट जी हां दोस्तों तदा चुनाव खतम हो गया है और नई सरकार बन गई है तेज एक नए साम के बाद को जैसे बंगाल में हिंसा का गड़ी बन गया आहिते नहीं हिंसा जड़प और हत्या की ख़वरे पसिंग बंगाल की तरब से आती रहती है जहां पर राजनेती और सवक्ता की गद्धी के लिए कुछ भी जायज है चुनाव के नतीजे 23 मई को आई थे 24 मई को ह बंगाल में नादिया चीले में तता चक्वता में एक बीजीपी कार्य करता की हत्या कर दी थी उसकी बाद लगाता है जारी है और हिंसा ही और जड़प देखने को मिल रही है तता बताई जारे कि ममताब एनरजी के को समर्थक जो है वो ऐसी घटनाओं को अंजाम दे रहे यारी TMC के लोग जो है ऐसी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं तो पता नहीं ममता के बारे में दोस्ते कर आप कुछ कहना चाहो कि यह हिंजाए क्यों करा रही है तो आप हमें कमेट बोक्स में अपनी राइज जरूर दीजीगा चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगल स्मार्टफोन इन्फिनिक्स स्मार्ट 3 प्लस लॉंच किया था और वहीं अब कमपनी ने भारत में सबसे सबसे सब्सेटा 6GB रेम वाला स्मार्टफोन इन्फिनिक्स वोट 7 प्रो लॉंच कर दिया है आए जानते हैं इस फोन के बारे में जिया हां दोस्तों भारत में अगर आप इसे लेना चाहो तो चरूर आपको ओलाइन किसी भी साइट पर मिल जाएगा चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली वीडिकाव अपडेट अगले दो दिनों तक राजस्तान से लेकर दिली तक धूल का गुबारत चाया रहेगा वहीं बुंबई गुजरात और लक्षेदीप इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी भी दी गई है जिहां दोस्तों जहां उत्र बारत में अभी भी गर्मी का सामना करना पड़ेगा तो वहीं बुंबई गुजरात और लक्षेदीप के कुछ लाकों में भारी बारिश की जेतावनी भी अलट जारी किया गया है चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी ख़बर अपडेट सरफ एक बार एक लाख रुपर खर्च करके खरीदें सोलर एसी उसके आप भी अपने बिजली का बिल बचा सकते हैं इसके लिए आप सोलर एसी खरीद सकते हैं और इस एसी की सबसे बड़ी खासित यह होगी कि इसके उप्योग से आप बिजली के बिल के जंजट से मुक्त हो जाएंगे जी हां दोस्तों आपको सिरफ एक बर एक लाख रुपर म पहुंचा है सोना चांदी के तामे 500 रुपे की गिरावट है जी हां दोस्तों तरफा वेस्पीक इस तरफार दोनों कीमती धाकों में बड़ी गिरावट के बीची इस्तानी जेवराती मंग उतरने से दिली के सरफा बाजर में सोना 110 रुपे चमक कर तीन महीने के अधित से उच्छतम इस्तर पर 33,730 रुप पर 30 ग्राम पहुंच गया है जबकि चांदी पान सुरूप है रुड़क कर 37,850 रुप पर 30 किलो ग्राम पर आ पहुंची है चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खावर अपडेट यूराज सिंग ने अंतरास्टी किरक जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खावर अपडेट बच्चे की उमर 15 साल हो जाने पर फिर से कराना भोगा बायोमेट्रिक पहचान जी हां दोस्तों तथा आधार सिर्फ पहचान पतर ही नहीं बलकि है आपके डिजिटल होने का सबूत भी है बायोमेट्रिक पहचान हो D.A.I. ने ऐससी सूईधा दी है कि आप अपने नवजात बच्चे का भी आधार बनवा सकते हैं तदा बहुत से आस्पतालों में आपसे का आधार पंजिकरण कराने की सूईधा दी जाती है और इस तरह के मामलों में बच्चों का बायोमेट्रिक दर्ज नहीं किया जाता और इस तरह के मामलों में बच्छों का बाइवमेट्रिक दर्ज नहीं किया जाता यादि आप अपने बच्चे का जनम सहे कि आधार कार्ट बनवा सकते हैं लेकिन उसका बाइवमेट्रिक दर्ज आपको 15 साल का होने के बाद याप करा सकते हैं तो आप 15 साल का जब बच्चा हो जाए तो पाइवेंटर उसका जरूर दर्ज करवाई है क्योंकि आधार कार्ट जो है भारत में रहने के लिए नागरिकों को काफी महतोगों एक डॉकुमेंट्स माना जाता है चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी कबर अप पबजी लाइट की बीटर टेस्टिंग इस साल की जनुरी से ही शुरू हो गई थी लेकिन आप कंपरी जल्दी इसे सभी के लिए भारत में लॉंच करने वाली है इसकी जानकरी पबजी लाइट के फेस्बूक पेस्टेम मिलिया हालांकि तारीखा खुलासा अभी नहीं हु घरेलू रूटों का शुरूआती किराये 999 रुपए से शुरू होगा जबकि अंतरलास्टी रूट के लिए कंपणी ने शुरूआती किराये 3499 रुपए टेक किया और यह सेल 11 जुन से शुरू हो चुकी है और 14 जुन तक चलेगी और सेल के दोरान बुक की गई टिक्टों से तदा 26 जुन से लेकर 28 सितंबर के विच यात्रा की जा सकती है यात्री संख्या के लिहाज से देश की सबसे बड़ी विवानन कंपनी इंडिकों ने समर सेल के लिए 10 लाग शीटे आरक्सीत रखी थी तो तो दोस्तों आब भी इस ओफर का ज़रूर लाग उठाईगा मात तेरा जुन तक चलने वाली है और इस दोरान आप ओलाइन शोपिंग साइट पर सेल के दोरान ही फोन पर कई पहतरिन डिसकाउंट और डिल्स ओफर का मज़ा ले सकते हैं सेल में आपको तब वन प्लस टी से लेकर शाओंवी रेडमी और से सम गैलक्सी M30 तक के कई बड़े को डिसक्रेशन में आपको लिंक मिलेगा वाँ पर जाकर आप देख सकते हैं कौन जे पौन पर आपको कितना डिसकाउंट मिल रहा है चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली वीडिए ख़ब प्राविट कंपनियों को सबसेडी वाली गेस पैजने के अनुमतित देने के लिए प्यानल जल्दी सरकार को रिपोर्ट देगा उसके बाद प्राविट कंपनियां जबं वो भी वाले गेस लेंडर देना शुरू कर देंगे चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली नागरिकों की वर्था अवस्ता में पेंचन को 400 रुपे से बढ़ा कर 500 रुपर परतिमा कर दिया गया है राज्जे सरकार के इस फैसले से राज्जे के करीब 40 लाग भुजरुक नागरिकों को फायदा मिलेगा वर्थमान में 60 से लेकर 79 वर्थ की आयू तक वर्थ लोगों को 400 रुपर जबकि इससे अधिक उमर के लोगों को 500 रुपर मिलते हैं